नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कशन करूंगा कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी के अपडेट्स और उसके टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स के बारे में। तो इस वीडियो को ध्यान से देखना और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लेना, क्योंकि कंटिन्यूसली इन्फॉर्मेशन और अपडेट इसी चैनल के माध्यम से आपको मिलता रहेंगे। तो सबसे पहले आ, मैं जरूर रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब और टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लेना, जहाँ पे आपको एज ए लर्निंग पर्पस में बहुत सारे इन्फॉर्मेशन मिलता रहेंगे। तो सबसे पहले जिस कंपनी के बारे में डिस्कशन करूँ उसका नाम है टाटा मोटर्स। देखिए, टाटा मोटर्स टाटा ग्रुप के सबसे पुराना कंपनी है और उसके साथ साथ देखा जाए तो टाटा मोटर्स इन इंडिया में जितने सारे आ, मतलब गाड़ियाँ कंपनी है उनमें से थोड़ा सा अलग है, क्योंकि टाटा मोटर्स सिर्फ टू व्हीलर्स नहीं, सॉरी टाटा मोटर्स ने टू व्हीलर लॉन्च नहीं किया, बाकी जितने कर सारे कैटेगरीज है, चाहे वो हैवी व्हीकल्स हो, चाहे वो पैसेंजर व्हीकल्स हो, चाहे वो ट्रक्स हो, चाहे वो बसेस हो, तो इस अलग अलग कैटेगरी में टाटा मोटर्स ने टू व्हीलर्स और three wheelers, two wheelers and three wheelers बनाने के बाद मतलब इसको वो अवॉइड किया इस सेक्टर को, बाकी सारे सेक्टर में वो एंट्री हो चुके हैं। तो कंपनी सिर्फ इंडिया में नहीं, कंपनी आप देखेंगे तो UK, South Korea, South Africa, China, Brazil, Australia और, और भी सल, मतलब सोल्विया, तो इस तरीके से अलग अलग जगह पे कंपनी खुद के बिजनेस को फैला के रखा। तो मुझे कुछ दोस्तों ने कमेंट किया, सर टाटा मोटर्स के पास तो बहुत ज़्यादा कर्जा है, तो क्या इस कंपनी के ऊपर निवेश करना सही होगा? देखिए, निवेश करना ना करना आपके हाथ में है, क्योंकि मैं कोई भी टिप्स नहीं देता। हाँ, ये आपका क्वेश्चन का मैं आंसर दे सकता हूँ, क्योंकि देखिए एक टाइम आपने शायद नहीं, नहीं देखा है, एक टाइम तो सिक्स परसेंट के आसपास इसका डेप्थ ऑफ इक्विटी था, छः परसेंट के आसपास इसका डेप्थ ऑफ इक्विटी था। आज तो वो फिफ्टी परसेंट कम हुआ किया है। तो कम क्यों हुआ? क्योंकि देखिए डेप्थ इतना क्यों था, क्योंकि कंपनी की जो सेल्स हो रहा था उससे कई गुना ज़्यादा कंपनी का एक्सपेंस हो रहा था। तो एक्सपेंस ज़्यादा होगा और सेल्स कम होगा तो कंपनी डेप्थ कहाँ से मिटाएंगे? क्योंकि मतलब कर्जा तो मिटा रहा है, तो कर्जा तो ज़्यादा कर्जा वो कम कहाँ से मिटा पाएंगे? उसका ज़्यादा इनकम होता तो वो फटाफट कर्जे को मिटा पाते। तो फिर भी इस कंपनी का हिसाब करे तो कंपनी का जो क्वार्टरली रिजल्ट है, आप ध्यान से एक चीज़ को देखना, कंपनी का जो इंटरेस्ट है वो इंटरेस्ट को किस तरीके से यहाँ पे रिकवर किया, और इस इंटरेस्ट कवर करने के बाद कंपनी का जो टैक्सेस है ना वो भी यहाँ पे कंपनी पेमेंट किया, और उसके बाद कंपनी इस बार क्या किया, प्रॉफिट जनरेट किए। पिछले लास्ट कुछ तीन क्वार्टर्स में कंपनी प्रॉफिट किए और पिछले सालों में कंपनी ने बिग लॉसेस किए थे। तो लॉसेस से कंपनी प्रॉफिट तक जो जर्नी दिखाया वो एक बहुत पॉजिटिव जर्नी दिखने को मिला। अभी एक पॉइंट्स मैं और भी आपके साथ शेयर करूँ कि कंपनी के जो सेल्स ग्रोथ है, कंपनी के सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ में देखेंगे तो अभी भी पाँच साल और दस साल में उतना खास नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि जो पाँच साल और दस साल में जो कंपनी ने परफॉर्मेंस किया उसको अभी तक बीट नहीं कर पाया, क्योंकि कंपनी दो, दो हज़ार तक, 2018 के बाद इकोनॉमिक स्लो डाउन के साथ साथ ऑटो सेक्टर में स्लो डाउन होने के कारण इस कंपनी की भी हालत ख़राब हो गया था। 600 रुपीज़ था 2018 में और 600 रुपीज़ से कंपनी 65 रुपीज़ तक आ गया था। तो देखिए कितना बड़ा क्रैश हुआ था। तो फिर फिर आज कितना है? आज 600 के ऊपर है। तो यही होता है पावर, यही यही होते हैं अच्छे कंपनी के ऊपर निवेश करने का और निवेश करने के बाद पेशेंस के साथ बने रहने का फ़ायदा। देखिए मैंने आपको ये भी बताया था, मेरा होल्डिंग्स 70 टू 75 रुपीज़ के आसपास है, तब से लेकर मैं होल्ड कर रहा हूँ। और आज जहाँ पे है मैं फिर भी उस कंपनी को एक बड़ा टारगेट लेकर चला हूँ। और मैंने कुछ स्विंग ट्रेडिंग्स भी लिया था, मैं आपको शेयर भी किया कहाँ कहाँ पे स्विंग ट्रेडिंग्स लिया। तो उससे उसके बाद अभी एक स्विंग ट्रेडिंग्स बना है जो मैं आपके साथ शेयर भी करके रखा हूँ। देखिए मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, अगर कोई भी stock के ऊपर मैंने कोई ट्रेड लिया तो वो ट्रेड मेरे खुद का ट्रेड है, मेरा खुद का एनालिसिस है। आप ब्लाइंडली उस ट्रेड को फॉलो मत करिए, आप ब्लाइंडली कल जाकर निवेश मत कर दीजिए। आप भी सीखिए, जानिए, उसके बाद बैक टेस्टिंग करिए। अगर आपको उसके बाद लगता है कि हाँ इस तरीके से ट्रेड लिया जा सकते हैं और रिस्क के हिसाब से, ऐसे नहीं कि पूरा का पूरा पैसा एक ही कंपनी के ऊपर निवेश कर दूँ। मैं आपको बहुत बार बोल चुका हूँ, एक कंपनी के ऊपर तीन से तीन से पाँच परसेंट के ऊपर निवेश मत करना। आपके फंड का टोटल कैपेसिटी का तीन से पाँच परसेंट, इसका मतलब मान के चलिए आप टोटल एक लाख लेकर मार्केट में आए हैं कि मैंने स्विंग ट्रेडिंग करूंगा, तो एक लाख में आपको सिर्फ तीन से पाँच हज़ार रुपया ही इन्वेस्टमेंट करना है एक शेयर में, उससे ज़्यादा नहीं। कितना भी हाई पोटेंशियल वो दे, अगर आपको लग रहा है कि हंड्रेड परसेंट उसको वहाँ पे प्रॉफिट मिलेगा तो भी नहीं। और हंड्रेड परसेंट जो प्रॉफिट आप बोल रहे हैं ये ये सरासर झूठ है, क्योंकि हंड्रेड परसेंट कोई भी कंपनी प्रॉफिट आपको देगा ऐसे हो नहीं सकता। ये आपको शायद कुछ कंपनीज में दे दे, आप हर कोई कंपनी को हंड्रेड परसेंट कहेंगे तो आप गलत कह रहे हैं। तो अगर मैं तो कभी नहीं कहता, अगर कोई आपको बता रहा है तो वो मेरे हिसाब से गलत बता रहा है। तो बजट मत, मतलब बैलेंस शीट के बारे में बात करूँ कंपनी के, देखिए रिजर्व लगातार बढ़ते गए और उसके बाद देखिए धीरे धीरे करके रिजर्व भी कम हुआ। अभी रिजर्व कम क्यों हुआ? देखिए रिजर्व कम इसलिए किया गया क्योंकि कंपनी के जो सिक्स परसेंट के आसपास कर्जा था, सिक्स परसेंट के आसपास जो डेप्ट था, उसको थ्री परसेंट कम करने के लिए कंपनी क्या किया, खुद का रिजर्व को यहाँ पे बेच दिया। तो कंपनी रिजर्व को बेचा तो उस रिजर्व से कंपनी कर्जे को मिटाया। देखिए सबसे पहली बात है कर्जे को मिटाना चाहिए, किसी भी तरीके से कर्जे को मिटा पाएंगे तभी कंपनी खड़ा हो पाएगा। और इसीलिए देखिए शायद इंस्टीट्यूशन भी इस कंपनी के ऊपर भरोसा करने लग गया, क्योंकि कंपनी खुद के डेप्ट को मिटा रहा है, उसके बाद अच्छा खासा परफॉर्मेंस भी कर रहा है। तो इसलिए कौन नहीं चाहेगा इस कंपनी के ऊपर रहने के लिए, जो company sixty sixty seven, sixty five rupees से आज छः सौ के ऊपर चल रहा है। ये जो टेन टाइम्स कंपनी रिटर्न दिया, आ, मतलब सॉरी टेन टाइम्स नहीं, टेन टाइम से भी ज़्यादा बोल सकते हैं। तो इतना जो रिटर्न दिया इसका तो फ़ायदा हर इंस्टीट्यूशन ने उठाया, तो उस हिसाब से वो सेल क्यों करे, तो सेल वो क्यों करेंगे? तो मेरे हिसाब से यहाँ पे एक पॉइंट्स आपको देखना चाहिए कि कंपनी का जो शेयर होल्डिंग्स है यहाँ पे देखिए कंटिन्यूसली बाय किया गया, अभी छोटा छोटा करके स्टेक बेच रहा है। क्यों बेच रहा है? क्योंकि 600 एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था, उसको फेस किया तो कुछ प्रॉफिट बुकिंग तो होगा ही। अभी प्रॉफिट बुकिंग कहाँ पे हो रहा है ध्यान से देखना। मैंने आपको एक ट्रेड मेंशन किया था, तो पहले तो यहाँ पे एक ट्रेड बना था और यहाँ पे टारगेट था, वो तो अचीव हो चुके हैं। यहाँ पे भी ट्रेड बना था, यहाँ पे टारगेट था, वो भी अचीव हो चुके हैं। अभी देखिए यहाँ पे फिर से एक ट्रेड मैंने लिया, यहाँ पे क्या ट्रेड है, cup sorry head shoulder and यहाँ पे छोटा सा हेड बना। तो आप कहेंगे सर उतना छोटा सा हेड में क्या काम करना चाहिए? देखिए मैं इतने सालों के एक्सपीरियंस के हिसाब से मैं बता रहा हूँ कि हेड मतलब बना तो वो छोटा है बड़ा है उसमें कोई फिक्र फिक्र नहीं, मुझे ये देखना है कि प्रॉपरली वो हेड और शोल्डर बना कि नहीं बना। तो यहाँ पे अच्छी तरीके से शोल्डर भी बना और यहाँ पे कंफर्मेशन भी हो गया, तो मैंने यहाँ पे एंट्री भी लिया हूँ। तो अभी फ़िलहाल के लिए मैं इंतज़ार करूँगा, तो थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि ये जो टारगेट बन के आ रहा है तो करीबन करीबन टारगेट जो है 89% के आसपास टारगेट बन के आ रहा है, तो करीबन 1120 रुपीज़ के आसपास इसका टारगेट बनेगा। तो इसके लिए तो टाइम तो लगेगा। अगर इस टाइम दो साल भी कंपनी लगा दे तो मुझे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, दो साल में भी मुझे एवरेज रिटर्न 45% के आसपास मिल जाएगा। तो आपका क्या राय है मुझे जरूर कमेंट्स करके बताना। सेकेंड जो कंपनी जिसके बारे में बात करूँ उसका नाम है एशियन पेंट। नेक्स्ट जो कंपनी जिसके बारे में बात करूँ उसका नाम है एशियन पेंट। अब सभी जानते हैं एशियन पेंट के बारे में। एशियन पेंट इंडिया के number one paint industries company है। सिर्फ एशिया का नहीं, उसके साथ साथ इंडिया का तो नंबर वन है और उसके साथ वर्ल्ड में भी टॉप फाइव रैंकिंग में कंपनी का नाम देखने को मिल जाते हैं। तो पेंट इंडस्ट्रीज में एक लीडर कंपनी है और इसका मार्केट कैप करीबन तीन लाख करोड़ के आसपास है। तो हाँ, एक चीज़ सबसे पहले देख लीजिए, क्योंकि मुझे पिछले बार एक दोस्तों ने कमेंट किए थे, सर आप तो बता दिया कि वर्ल्ड के टॉप टेन में एशिया एशियन पेंट के नाम आते हैं, तो कहाँ पे है? आप ध्यान से देखना, 2023 के रिपोर्ट के हिसाब से टॉप टेन जो ग्लोबली जो कंपनीज है पेंट इंडस्ट्रीज में, उनमें से कंपनी कौन सा नंबर में है? एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात नंबर में कंपनी का नाम देखने को मिलेगा। तो आप कहेंगे सर एक्सोनोबल, साथ ही साथ कंसाई पेंट्स, तो ये कंपनी भी तो इंडिया में है, तो इस ये एशियन पेंट से ऊपर क्यों चला गया? देखिए आप सोचिए इस बात को कि एक्सोनोबल ये वर्ल्ड के नंबर वन कंपनी है और ये बहुत बड़ा कंपनी है। आप इंडिया में सब्सिडरीज लेकर काम कर रहे हैं तो इंडिया में आपको उसीलिए छोटा लग रहा है, वो वर्ल्ड बेसिस कंपनी हर कंट्रीज के ऊपर काम कर रहा है और इतना बड़ा कंपनी है तो इसलिए कंपनी नंबर वन में है। तो एशियन पेंट के बारे में मैं बहुत बुलिश हूँ, मेरा इन्वेस्टमेंट भी है इस कंपनी के ऊपर और मैं कभी भी मौका मिलता है तो मैं स्विंग ट्रेडिंग भी करता हूँ। ऐसे नहीं कि सिर्फ इन्वेस्टमेंट करके रखा हूँ। मेरे इस कंपनी के ऊपर as a long term vision के हिसाब से बहुत पर्सपेक्टिव के हिसाब से बहुत पॉजिटिव हूँ।
अभी बहुत पॉजिटिव क्यों हूँ, एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि पेंट इंडस्ट्रीज आपको क्या लग रहा है, सिर्फ घरों में पेंट किया जाता है, सिर्फ दी-, दीवारों में पेंट किया जाता है? बिल्कुल नहीं। फर्नीचर से लेकर गाड़ी पेंट से लेकर कोई भी मतलब आप जो प्रोडक्ट खरीदते हैं उसको पेंट से लेकर हर चीज़ में पेंट लगते हैं, हर चीज़ में, हर जगह पे पेंट लगते हैं। तो पेंट इंडस्ट्रीज का डिमांड हमेशा आपको देखने को मिलेगा। तो कंपनी देखिए water proofing, texture paintings, wall sticker, साथ ही साथ आप देखेंगे तो अ, कुछ मैकेनाइज मैकेनाइज्ड जो टूल्स है, तो अदिसाब्स, साथ ही साथ मॉडुलर्स जो किचन्स है, तो इस तरीके से लाइट्स है, सॉफ्ट फर्नीचर्स है, तो उसके ऊपर कंपनी काम करते हैं। तो कंपनी के देखिए परफॉर्मेंस के बारे में बात करूँ तो आप कहेंगे सर पी रेशियो तो बहुत हाई है, इंडस्ट्रीज पी रेशियो से भी ज़्यादा है। तो एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, कंपनी का पी रेशियो एक टाइम कहाँ तक चला गया था, 119 तक, उसके बाद धीरे-धीरे नीचे आया। और अच्छी बात यह है कंपनी के जो कोविड का जो लेवल था उसी लेवल के आसपास आया। इसका मतलब यहाँ से एक बड़ा धमाका होने के लिए कंपनी तैयार हो रहा है। और अच्छी बात यह भी है कंपनी के करंट पी रेशियो 66 है और एवरेज पी रेशियो 76 है। इसका मतलब कंपनी के जो पी रेशियो यहाँ पे देखने को मिला है वो पी रेशियो मेरे हिसाब से एक अंडर वैल्यूड पी रेशियो देखने को मिला। अभी रही बात कंपनी के कुछ परफॉर्मेंस का, जैसे कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में बात करूँ तो कंपनी कंटिन्यूसली सेल्स को इंक्रीज करते हैं, हमेशा सेल्स को इंक्रीज करते हैं। एक्सपेंस को मेंटेन करने के बाद कंपनी प्रॉफिट भी अच्छा खासा कर रहा है। कंपनी 1000 करोड़ का प्रॉफिट पिछले सालों में किए थे और इस बार 1500 करोड़ का प्रॉफिट किया। और बैलेंस शीट को भी बारे में बात करूँ तो बैलेंस शीट में आपको एक चीज़ दिखेगा कि कंटिन्यूसली कंपनी खुद को रिजर्व को बढ़ाया और एक्सपेंस को कंपनी कंट्रोल में रखे और कंपनी का फिक्स एसेट भी बढ़ा और कंपनी इस बार सारे हद पार कर दिया। कंपनी इस बार 1000 करोड़ के ऊपर कैपिटल वर्किंग इन प्रोसेस को कंटिन्यू किया। अभी कैपिटल वर्किंग इन प्रोसेस क्या है? कैपिटल वर्किंग इन प्रोसेस का मतलब है कंपनी खुद के कुछ पैसे को वो प्रोसेसिंग में लगा कर रखा, प्रोडक्शन में प्रोसेसिंग में लगा कर रखा है। जो पैसा कंपनी का मतलब प्रोजेक्ट खत्म होने के बाद वो डायरेक्टली जो एसेट है वो एसेट में ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पे एक प्लस पॉइंट जरूर मैं कहूँगा, कंपनी में इस तरीके से प्रोजेक्ट को कंटिन्यू कर रहा है, इसका मतलब कुछ ना कुछ तो बड़ा होने वाला है और वो भी चार्ट पैटर्न में भी दिख रहा है। मैं चार्ट पैटर्न आपको दिखाऊंगा, उससे पहले देखिए कंपनी का ट्रेड कितना रिसीव हुआ, सॉरी कंपनी का ट्रेड इस बार साढ़े चार हज़ार करोड़ का रिसीव हुआ और इसीलिए शायद मुझे लगता है कंटिन्यूसली देखिए जो बाइंग हो रहा था, अभी जो सेलिंग हो रहा है वो कम होता जा रहा है। मेरे हिसाब से नेक्स्ट अगस्त मंथ में बाइंग देखने को मिल सकता है। तो क्योंकि चार्ट पैटर्न कुछ उसी तरीके से बन रहा है, ध्यान से देखिएगा। मैंने आपको एक लेवल्स मेंशन किया था, एक कंटिन्यूसली सेल ऑफ हुआ था, उसके बाद ब्रेकआउट हुआ, तो मैंने यहाँ पे कोई ट्रेड नहीं लिया। मैंने ट्रेड कहाँ पे लिया मैं आपको बता दूँ।
ट्रेड एक्चुअली मैं यहाँ पे लिया था, एक शोल्डर कम हेड कम शोल्डर बना था और मैंने यहाँ पे एंट्री लिया और मेरा टारगेट अभी तक नहीं हुआ। तो यहाँ पे जो एंट्री लेवल्स है वो मैं आपको एक बार मेंशन भी कर दूँ। तो जो एक्चुअली एंट्री लेवल्स है, एंट्री लेवल से टारगेट तक देखूँ तो ऑलमोस्ट टेन मतलब सिक्सटीन परसेंट के आसपास टारगेट मिलेगा। तो अभी तक टारगेट तो नहीं हुआ, तो मैं इस ट्रेड तो ऑलमोस्ट ले चुका हूँ। दूसरा भी एक ट्रेड लूँगा, वो ट्रेड क्या है, वो बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेड बनने वाला है, तो ध्यान से देखना। एक शोल्डर बना, उसके बाद बिग हेड बना, उसके बाद यहाँ पे एक शोल्डर बनाएगा और जब ये शोल्डर बनेगा तो सोचिए कितना बड़ा एक टारगेट यहाँ पे मिल सकता है। तो मैंने तो फर्स्ट एंट्री ले चुका हूँ, यहाँ से अगर फिर से ब्रेकआउट हुए, फिर से अगर कोई भी एंट्री मिले तो मैं सेकंड एंट्री लेवल फिर से लूँगा। तो बाकी आपको ये सारी चीज़ दिखाना था तो इसलिए मैं दिखा चुका हूँ। तो आपको मैं एक बार मेंशन भी कर रहा हूँ, तभी आपको और भी क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए, तो मेरे हिसाब से एक अपॉर्चुनिटी फिर से आपको मिलेगा और फिर से अपॉर्चुनिटी आपको यहाँ पे मिल भी चुका है। बाकी आप समझदार हैं, उस हिसाब से काम करना, क्योंकि मेरा कोई आपको अटेंशन नहीं है, मैं आपको रिकमेंड करूँ। नेक्स्ट जो कंपनी जिसके बारे में बात करूँ उसका नाम है एफएल इंडिया। देखिए AFFLE इंडिया इंडिया की एक पॉपुलर कंपनी है। इस कंपनी के सेक्टर वाइज बात करूँ तो कंपनी के सेक्टर वाइज देखेंगे तो कंपनी एक आईटी सेक्टर से बिलोंग करते हैं और एफएल इंडिया के सबसे प्लस पॉइंट यही है, कंपनी देखा जाए तो जितने सारे टेक्नोलॉजी बेसिस है तो उसके ऊपर काम कर रहे हैं। साथ ही साथ कंपनी ग्लोबली टेक्नोलॉजीज कंपनी के साथ काम कर रहा है। कंपनी के सबसे खासियत यही है कि कंपनी कंज्यूमर प्लेटफॉर्म के ऊपर काम कर रहा है। तो कंज्यूमर प्लेटफॉर्म के ऊपर काम करने वाला कंपनीज को धीरे धीरे करके ग्रोथ जरूर देखने को मिलेगा, क्योंकि कस्टमर के डिमांड वाइज कंपनी काम कर रहा है। तो कस्टमर जो जो चीज़ के ऊपर डिमांड रखेंगे तो उसी के ऊपर कंपनी क्राइटेरिया वाइज सॉफ्टवेयर बनाते चले जाएंगे। तो कंपनी में जो खासियत है, कंपनी एकदम बेस्ट मेरे तरीके मेरे हिसाब से एक बेस्ट है, क्योंकि कंपनी का अच्छा खासा इनकम भी है, डेप्थ ना के बराबर है, हाथ में कैश भी है। कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस में कंटिन्यूसली कंपनी प्रॉफिट को इंक्रीज करते जा रहा है। उसके हाथ साथ साथ कंपनी का सेल्स ग्रोथ, कंपनी का profit growth, return of equity सब कुछ प्लस पॉइंट में देखने को मिला। हाँ, आप ये बता सकते हैं कि तीन साल में रिटर्न तो मिला, एक साल में सत्रह परसेंट का लॉसेस मिला। तो यहाँ पे जो लॉसेस मिला है उसको रिकवरी करने के लिए कंपनी को एक प्लस पॉइंट देखने को मिल सकता है। तो कहाँ पे पास प्लस पॉइंट मिलेगा वो मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। देखिए कंटिन्यूसली क्या कर रहा है, म्यूचुअल फंड वाले ने बाइंग करते जा रहा है। लास्ट कुछ थ्री मंथ्स में कंपनी के ऊपर बाइंग किया, देखा है तो एटलीस्ट लास्ट सिक्स मंथ से बाई किया जा रहा है, बीच में अप्रैल मंथ में बाई नहीं किया गया। बाकी सारे मतलब एंटिटी के हिसाब से देखा है तो बाइंग किया जा रहा है। तो रही बात कंपनी के चार्ट पैटर्न का, तो मैंने आपको एक ट्रेड मेंशन किया था और किस तरीके से टारगेट अचीव हुआ वो देख लीजिए। यहाँ पे ट्रेड क्या था, ट्रेड कुछ इस तरीके से था, शोल्डर कम हेड कम शोल्डर बना और यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ और यहाँ पे एंट्री बना और यहाँ पे टारगेट बना है। तो मैं दूसरे एक एंट्री लेने वाला हूँ, जो एंट्री लेवल्स मैं आपको मेंशन भी किया, वो एंट्री लेवल्स क्या है, यहाँ पे ध्यान से देखना। यहाँ पे क्या बना, एक बार शोल्डर, दो बार शोल्डर, तो इसको एक बार ही शोल्डर बोल सकते हैं। और उसके बाद क्या बना, एक बिग बिग हेड बना और उसके बाद फिर से एक शोल्डर बना और यहाँ पे ब्रेकआउट भी हो चुके हैं। तो मेरा एंट्री लेवल यहाँ से यहाँ तक अगर बने और मेरा टारगेट यहाँ से यहाँ तक बने तो एटलीस्ट आप बोल सकते हैं कि 21% टारगेट मिल सकता है। तो एंट्री कब लूँगा, इस कैंडल के ऊपर अगर कोई भी क्लोजिंग दे तो एंट्री लूँगा और उसके बाद यहाँ तक मेरा टारगेट रहेगा। यहाँ तक मतलब तेरह सौ साठ रुपीज़ तक मेरा टारगेट रहेगा। तो मैं फर्स्ट एंट्री लेकर टारगेट तो मुझे मिल चुका है, सेकेंड एंट्री के मैं इंतजार कर रहा हूँ, जब सेकेंड एंट्री बनेगा तो आपके साथ भी शेयर करूँगा। तो लास्ट जो कंपनी जिसके बारे में बात करूँ जिसका नाम है जी एन ए एक्सेल्स लिमिटेड। तो जी एन ए एक्सेल्स लिमिटेड देखा जाए तो एक छोटा सा कंपनी है। तो इस कंपनी ने अच्छा खासा धमाका परफॉर्मेंस देने के बाद एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट किया और वो अनाउंसमेंट एक्चुअली बोनस देने का था। तो कंपनी फर्स्ट सितंबर में एक के बदले एक बोनस, इसका मतलब आपके पास सौ शेयर है तो उसके बदले आपको सौ शेयर बोनस के हिसाब से मिलेगा। तो ये वीडियो टोटली आपको एज ए एजुकेशन पर्पस में आपके साथ शेयर किया हूँ, कोई भी बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर भी करना और चैनल को सब्सक्राइब भी करना। तो जाकर जरूर लाइक करिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, धन्यवाद।